मामला है जिनांग 17-12-2020 को प्रार्थिया रामिश्री कुर्रे उद्वारा सूचना दिया गया था कि उसका भाई सोला तारी को रात में खाना खाकर सोया था यह भी अपने कमरे में सो गए थी जब सुवेरे उठी तो देखी उसके सीर से खून निगा रहा था उसके सीर में चो 302 कायम किया गया था जिसमें विवेचना की जारी थी लगातार प्रयास किया जा रहा था अगल बगल वाले गवाहों मुख्वी साइबर से डॉग इसपार्ट सब की मदत ली जारी थी विवेचना के दोरान प्रार्थिया से मेनों ग्यानिक तरीके से पूस्ताज करने पर मेनोट प्रार्थिया बताया गया कि तरार्थिया के दौरा ही अपने भाई मनोट कुर्डे को घर में रखे सब्बल से मारकर इसके है और उसके चेहरे पुंप्रेंट लगा कर जला दिया गया जब इससे कारण पूचा गया कि क्यों ऐसा की तो उसने बताया कि इन लोग का टोटल बारा एकर जमीन है और मनोज कुर्रे जुम्रितक है उसकी 2019 में सगाई हुई थी जब से सगाई हुई थी तो वो अपने सस्राल में ही ज़्यादा ध्यान देता था खर्च भी वहीं करता थ इन लोग के उपर एक भी खचनी करता था यहां तक कि जो घर की आवस्टक जरूरत रासन दवाईयां यह सब भी लाकर नहीं देता था और इन लोग से नौकरों की तरह काम करवाता था और दो टाइम का अच्छे से खाना भी नहीं खापाते थे और कुछ इन लोग बोलते तो इसको मार पीट भी करता था उसी से परसान होकर त्रस्त होकर आरोपिया ने उस प्रतार्णा से हमेशा के लिए चुटकारा पाने का प्लान मनाया और रात में सोते समय सब्बल से मार कर उसकी खत्या कर दी अब इदली करेंट से उसके चाहरे को जला दिया जबतार करके इना एक रिमानेट तो नियाले बेजा गया है